Morning friends, welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अस्सी शब्द प्रति मिनट और सौ शब्द प्रति मिनट के Dictation. लेकिन उसके पहले हम कठिन शब्द और outlines को देख लेते हैं। और Good_Morning कहने के लिए <laughs> थोड़ा सा क्षमा करिएगा क्योंकि गुड आफ्टरनून हो चुका है जब ये वीडियो अपलोड किया जा रहा है या रिकॉर्ड किया जा रहा है, क्योंकि समय का अत्यंत ही अभाव रहता है। सारे काम निपटाने के बाद Dictation रिकॉर्ड करना पड़ता है क्योंकि ये जीएमएस है और जीएमएस डेली न्यू होता है तो न्यू बनाना पड़ता है। और रही बात हैप्पी की, तो हैप्पी एक दिन पहले बनाया जाता है पूरे दिन, तब जाके एक एक दिन के हैप्पी का Dictation बन पाता है। तो वो पहले बन जाता है, उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है क्योंकि स्टूडेंट्स हैं हमारे जो लॉयल हैं एंड हमारे ऊपर डिपेंडेंट हैं, तो उनका ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। एंड जीएमएस जो हमारी स्टार्टिंग से सीरीज़ है, हम इसे भी बंद करना नहीं चाहते। बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, बहुत सारे काम हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हम जीएमएस को बंद नहीं करना चाहते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अस्सी शब्द प्रति मिनट, लेकिन उसके पहले outlines. वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपेक्षा के अनुरूप, तो अपेक्षा, अपेक्षा, उपेक्षा का शब्द चिन्ह होता है और के अनुरूप का जो रूल हमने बताया था, के अनुरूप के किसी भी शब्द के बाद अगर के अनुरूप आता है तो नौ में र का आंकड़ा और प लगा देते हैं तो ये हो जाता है के अनुरूप। अगर आप स्टेनो स्पीडी रूल्स भूल गए हो तो जाइए steno helpline, steno speedy rules, या फिर आप डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च करिए Steno Helpline स्पीडी रूल्स, तो आपको वो प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें सारे वीडियोस आप देख सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, तो अंतर्राष्ट्रीय दो तरीके से लिखा जा सकता है, म को कट करके या फिर न को बड़ा करके। तो हमने न को बड़ा करके लिखा है श ट, मुद्रा के लिए म को बड़ा करेंगे और क और श का आंकड़ा लगा देंगे। उद्योग धंधों के लिए ज़्यादा टाइम नहीं है इसलिए ज़्यादा डीपली एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, तो आप समझ सकते हैं। एंड इसकी आउटलाइन की pdf आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, टेलीग्राम ग्रुप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जो भी ग्रुप आप ज्वाइन करना चाहते हैं सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। टेलीग्राम, Instagram या फिर फेसबुक, यूट्यूब, किससे भी जुड़ना चाहते हैं आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पे क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हैं। या फिर आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे सर्च करें Steno Helpline या shorthand helpline, कोई सा भी ग्रुप ज्वाइन करें आपको मिल जाएगा। उद्योग धंधे, तो उद्योग की फिक्स आउटलाइन है, द लाइन कट करके व और ग, ध से कट करेंगे तो उद्योग धंधा हो जाएगा। एक ही मात्रा बनाने के लिए हम आ, मात्रा लगा देते हैं। और के लिए का रूल होता है क और य, यहाँ पे हमने के साथ का रूल बना दिया क्योंकि क्या ज़्यादा हड़बड़ी में थोड़ा सा गलत हो जाता है, तो के साथ यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको के लिए लिखना है। सेम वही है, स के सर्किल की जगह आपको य का आंकड़ा लगाना है।
विशेष रूप से, तो विशेष के शब्द चिन्ह एंड रूप से का जो रूल बताया था हमने, र को कट करते हैं और श, अगर यही रूप में आता तो र और न को कट कर देते, म बना देते तो रूप में हो जाता। बांग्लादेश, तो बांग्लादेश के लिए ब, ग में ल का आंकड़ा, द, श, बांग्लादेश। भारतीय अर्थव्यवस्था, तो भारत लिखेंगे एंड इसी में अर्थव्यवस्था जोड़ देंगे तो ये हो गया भारतीय अर्थव्यवस्था। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट भारत ब और श अस्थ का चाप लगा सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा सुटेबल होता है। तो आप डिपेंड करता है कि आपकी प्रैक्टिस किस पर से है और आपको कौन सा कंफर्टेबल लगता है। नेक्स्ट है आर्थिक मोर्चे पर, तो आर्थिक के लिए र और क और इसमें मोर्चे पर हमने जोड़ दिया है। तो अब आप कहेंगे आर्थिक मोर्चा पर ना पढ़ना, लेकिन अगर आप शब्द पढ़ना स्टार्ट करेंगे आर्थिक मोर्चा पर यह समझ में आता है या फिर आर्थिक मोर्चे पर यह कहा जाता है, तो आर्थिक मोर्चे होता है ना कि मोर्चा। आर् मोर्चा रेयरली ही आता है, वो सब शब्द के अकॉर्डिंग चल जाता है कि इसके बाद कौन सा शब्द आया है। तो गलती करने का कोई भी चांस नहीं बनता है कि आप गलती करें एक ही मात्रा में या एक ही मात्रा में। अगर आप आउटलाइन बनाने में गलती करेंगे या फिर पढ़ने में गलती करेंगे तो आपकी ट्रांसक्रिप्शन की गलतियां बहुत सारी होंगी। ध्यान दें, माइंड को कंसंट्रेट करके जब आप परीक्षा दें हैप्पी स्टेनो की, तो आप एकदम माइंड कंसंट्रेट करके रखें ताकि जो एग्ज़ाम का हवा होता है वो निकल जाए और आपको एकदम ईजी सा ही लगे। जैसा डेली टेस्ट होता है हैप्पी स्टेनो का, वैसा ही आपको लगे कि एग्ज़ाम भी वैसा ही है, आराम से निकल जाएंगे। मौद्रिक नीति के साथ, तो मौद्रिक मैंने बताया था म को या फिर न को, तो न लिखा है हमने, क और नीति और के साथ। ये देखिए ये यहाँ पे लिखा है हमने के साथ का रूल। विकास दर, तो विकास के फिक्स आउटलाइन व क श, इसी में हमने दर जोड़ दिया है। मूलभूत ढांचा, तो म उ की मात्रा इसलिए लाइन कट करके ल भ और त ढांचा। नुकसान हो रहा है तो नुकसान के लिए न लाइन कट करके ताकि उ की मात्रा जुड़ जाए, न श और न। हो रहा है, ह को बड़ा करेंगे तो रहा रही रहे और है का आंकड़ा लगा देंगे। पटरी पर, पटरी दो प्रकार से लिखा जाता है, एक तो प लिखे डायरेक्ट, फिर ट लिखे, फिर र लिखे, या फिर आप डायरेक्ट लिखे प ट में र का आंकड़ा फिर पर जोड़ दे उसमें। हर संभव, ये अगर आप कहें तो ये फिक्स आउटलाइन ही है, बनाई गई है, तो फिक्स आउटलाइन के लिए ह और र नीचे वाला और संभव के फिक्स आउटलाइन दोनों इसमें एक साथ जोड़ देते हैं। देश दुनिया के साथ, अगर देश आता अलग तो दशा देश दिशा का शब्द चिन्ह हमने बताया था, दशा लाइन के ऊपर और देश लाइन पर और दिशा लाइन कट करके, तो देश और दुनिया इसमें जोड़ दिया। दुनिया के लिए द और न लिखने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट आप द लिखें और य का आंकड़ा लगा दें या फिर य पूरा लिखें और के साथ इसमें हमने जोड़ दिया है। तो चलिए बढ़ते हैं आप Dictation की तरफ। और हाँ, अगर आप राजस्थान हाईकोर्ट की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ एक बार ज़रूर हैप्पी स्टेनोग्राफी को ज्वाइन करें और आप खुद ही देख लेंगे कि आप एलिजिबल हैं एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए या नहीं। और अगर नहीं होते हैं तो हमारी प्रयास पूरी रहेगी कि आपका जॉब ज़रूर से लगे।
इसके पहले हमने एपीएस की सीरीज़ स्टार्ट की थी, बहुत सारे लोगों का एग्ज़ाम हो गया और बहुत ही अच्छा हुआ है। तो इसके लिए बहुत खुशी है कि हमारे कुछ प्रयास, थोड़े से प्रयास से अगर आप लोगों की जॉब लग जाती है तो ये आपके लिए और हमारे लिए भी बहुत खुशी की बात होगी। तो हमसे ज़्यादा खुशी और किसी को नहीं होगी अगर आपकी जॉब लगती है तो। तो हमारा ये प्रयास रहता है कि आपकी जॉब ज़रूर से लगे। और यूट्यूब पे ज़्यादा समझाना या ज़्यादा डिटेल देना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि हम पूरा दिन लगा देते, पूरी रात लगा देते, तब जाके एक दिन का Dictation बन पाता है या फिर कुछ भी परेशानी हो तो सॉल्व कर पाते हैं। तो आप अगर चाहें तो member बन सकते हैं और अगर आप अक्षम हैं तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आप ज्वाइन ही करें, आप हमारे यूट्यूब Dictation को लिख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं, अस्सी शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। भारत में विकास की रफ्तार अपेक्षा के अनुरूप नहीं रही, जिसका नतीजा है दक्षिण एशियाई अर्थव्यवस्थाओं में विगत वर्षों से मजबूती से उभर रहा बांग्लादेश अब प्रति व्यक्ति आय में हमसे आगे हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा लगाया गया यह अनुमान जितनी बड़ी खुशखबरी है, उतनी ही बड़ी प्रेरणा भी। बांग्लादेश के विकास को अलग से रेखांकित करने की ज़रूरत है। एक देश जो संघर्ष, सूखा, बाढ़, गरीबी और जातीय हिंसा से होकर निकला है, वह अब पटरी पर है। एक समय था जब बांग्लादेश से लोग मजबूर होकर पलायन करते थे, लेकिन अब समय है जब विदेश से लोग बांग्लादेश नौकरी या उद्योग धंधे के लिए जाने लगे हैं। विशेष रूप से अपनी आर्थिक मजबूती और संसाधनों का बांग्लादेश ने भरपूर उपयोग किया है। नतीजा सामने है कैसे एक देश दुनिया के साथ मिलकर सबसे सहयोग लेकर आगे बढ़ सकता है। दक्षिण एशिया के देश यह बांग्लादेश से सीख सकते हैं। पैरा अपने विकास में सतत लगा हुआ एक पड़ोसी भारत के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। वह दक्षिण एशिया में आकर्षण का नया केंद्र है। भारत को न सिर्फ पड़ोसी बांग्लादेश की हर संभव मदद करनी चाहिए, बल्कि सीखना भी चाहिए। भारत एशिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और उसका विकास सबके लिए जरूरी है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का अनुमान है वित्त वर्ष 2020 में भारत की विकास दर माइनस रहेगी, पर 2021 में भारत वापसी करेगा। कोरोना की वजह से आशंका जताई जा रही थी कि भारतीय अर्थव्यवस्था को उबरने में दो तीन साल लग जाएंगे, मगर भारत में जल्दी ही सकारात्मक दर की वापसी हो रही है। वैसे विकास की ऐसी वापसी से अभिभूत होने की भी जरूरत नहीं है। कोशिश यह करनी चाहिए कि कोरोना से हुई क्षति की भरपाई हम एक ही वर्ष में कर लें। आठ दशमलव आठ प्रतिशत की विकास दर मामूली नहीं होती। इसके साथ भारत दुनिया की सबसे तेज बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में से एक हो जाएगा। पैरा। हालांकि अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो हम कर सकते हैं ताकि अर्थव्यवस्था जल्द से जल्द पटरी पर लौट आए। जिन आर्थिक मोर्चों पर भारत को नुकसान हो रहा है, वहां प्राथमिकता से ध्यान देने की जरूरत है। वित्तीय नीति, मौद्रिक नीति के साथ ही मूलभूत ढांचे पर ध्यान देने के लिए खुद अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने इशारा किया है। जिस तरह से बांग्लादेश ने अपने यहाँ व्यापार को आसान बनाया है, ठीक उसी तरह से भारत को भी अपनी कोशिशों में कोई कमी नहीं छोड़नी चाहिए। दुनिया की ज़्यादातर अर्थव्यवस्थाएं संकट में हैं, पर भारत से उम्मीदें ज़्यादा हैं। अगले साल चीन की अनुमानित विकास दर आठ दशमलव दो प्रतिशत से अधिक रहेगी, पर उससे ज़्यादा विकास दर भारत की रहेगी। ये आंकड़े दर्शा रहे हैं कि हमें मौके का पूरा लाभ उठाना होगा और इसके लिए यह भी मानना होगा कि अभी भारत में मंदी के विरल हालात हैं। कमियों को स्वीकार करने के बाद ही हमारी बढ़त की सच्ची शुरुआत होगी। अस्सी शब्द प्रति मिनट Dictation समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट के Dictation की। स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। भारत में विकास की रफ्तार अपेक्षा के अनुरूप नहीं रही, जिसका नतीजा है दक्षिण एशियाई अर्थव्यवस्थाओं में विगत वर्षों से मजबूती से उभर रहा बांग्लादेश अब प्रति व्यक्ति आय में हमसे आगे हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा लगाया गया यह अनुमान जितनी बड़ी खुशखबरी है, उतनी ही बड़ी प्रेरणा भी। बांग्लादेश के विकास को अलग से रेखांकित करने की ज़रूरत है। एक देश जो संघर्ष, सूखा, बाढ़, गरीबी और जातीय हिंसा से होकर निकला है, वह अब पटरी पर है। एक समय था जब बांग्लादेश से लोग मजबूर होकर पलायन करते थे, लेकिन अब समय है जब विदेश से लोग बांग्लादेश नौकरी या उद्योग धंधे के लिए जाने लगे हैं। विशेष रूप से अपनी आर्थिक मजबूती और संसाधनों का बांग्लादेश ने भरपूर उपयोग किया है। नतीजा सामने है, कैसे एक देश दुनिया के साथ मिलकर सबसे सहयोग लेकर आगे बढ़ सकता है। दक्षिण एशिया के देश यह बांग्लादेश से सीख सकते हैं। अपने विकास में सतत लगा हुआ एक पड़ोसी भारत के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। वह दक्षिण एशिया में आकर्षण का नया केंद्र है। भारत को न सिर्फ पड़ोसी बांग्लादेश की हर संभव मदद करनी चाहिए, बल्कि सीखना भी चाहिए। भारत एशिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और उसका विकास सबके लिए जरूरी है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का अनुमान है वित्त वर्ष 2020 में भारत की विकास दर माइनस रहेगी, पर 2021 में भारत वापसी करेगा। कोरोना की वजह से आशंका जताई जा रही थी कि भारतीय अर्थव्यवस्था को उबरने में दो तीन साल लग जाएंगे, मगर भारत में जल्दी ही सकारात्मक दर की वापसी हो रही है। वैसे विकास की ऐसी वापसी से अभिभूत होने की भी जरूरत नहीं है। कोशिश यह करनी चाहिए कि कोरोना से हुई क्षति की भरपाई हम एक ही वर्ष में कर लें। आठ दशमलव आठ प्रतिशत की विकास दर मामूली नहीं होती। इसके साथ भारत दुनिया की सबसे तेज बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में एक हो जाएगा। हालांकि अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो हम कर सकते हैं ताकि अर्थव्यवस्था जल्द से जल्द पटरी पर लौट आए। जिन आर्थिक मोर्चे पर भारत को नुकसान हो रहा है, वहां प्राथमिकता से ध्यान देने की जरूरत है। वित्तीय नीति, मौद्रिक नीति के साथ ही मूलभूत ढांचे पर ध्यान देने के लिए खुद अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने इशारा किया है। जिस तरह से बांग्लादेश ने अपने यहाँ व्यापार को आसान बनाया है, ठीक उसी तरह से भारत को भी अपनी कोशिशों में कोई कमी नहीं छोड़नी चाहिए। दुनिया की ज़्यादातर अर्थव्यवस्थाएं संकट में हैं, पर भारत से उम्मीदें ज़्यादा हैं। अगले साल चीन की अनुमानित विकास दर आठ दशमलव दो प्रतिशत से अधिक रहेगी, पर उससे ज़्यादा विकास दर भारत की रहेगी। ये आंकड़े दर्शा रहे हैं कि हमें मौके का पूरा लाभ उठाना होगा और इसके लिए यह भी मानना होगा कि अभी भारत में मंदी के विरल हालात हैं। कमियों को स्वीकार करने के बाद ही हमारी बढ़त की सच्ची शुरुआत होगी।
Dictation समाप्त हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलिए ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।